देवों के देव महादेव त्रिदेवों में सहारक देव माने गए हैं। भगवान शिव को ही बाबा भोलेनाथ, शिव शंभु, नीलकंठ, रुद्र, शिव शंकर आदि सभी नामों से पूजा जाता है। हिंदू धर्म में सभी देवताओं में से सबसे ज़्यादा पूजे जाने वाले देवता भोलेनाथ ही हैं। भोलेनाथ शिव शंभु अपने भक्तों की थोड़ी सी भक्ति से ही प्रसन्न हो जाने वाले देवता हैं और यदि कोई सच्चे मन से शिव शंकर को याद करे या उनकी पूजा करे तो शिव भगवान प्रसन्न हो जाते हैं और अपने भक्तों की इच्छा पूरी करते हैं। तो ऐसे में महादेव का प्रमुख पर्व mahashivratri आने पर आप शिव शंकर जी को प्रसन्न कर manovanchit फल प्राप्त कर सकते हैं। साथ ही जीवन में अनजाने में हुई गलतियों की क्षमा याचना भी कर सकते हैं। वह अपने परिवार की उन्नति की कामना भी कर सकते हैं। तो आइए जानते हैं कुछ सरल उपाय देवों के देव महादेव को प्रसन्न करने के लिए। इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो शेयर और लाइक ज़रूर करिएगा। इस वर्ष यानी 2022 में mahashivratri 1 March 2022 दिन मंगलवार को मनाई जाएगी। इस दिन शिव भक्त व्रत भी रखते हैं। वह shivling पर अपनी इच्छा अनुसार सामग्री भी चढ़ाते हैं। shivling पर जल, दूध, दही, शहद, धतूरा, भांग, चावल, बेलपत्र, chandan, misri आदि सभी प्रिय वस्तुएं चढ़ाई जाती हैं। वस्तुएं तो एक माध्यम है शिव को प्रसन्न करने के लिए। सबसे पहले आपके मन में भगवान शिव जी के प्रति श्रद्धा व विश्वास होना ज़रूरी है। शिवरात्रि के दिन शिवजी के मंदिर में जाकर shivling पर पंचामृत चढ़ाएं व shivling पर चंदन का तिलक लगाएं। पंचामृत में आप जल, दूध, शहद, दही और गंगा जल ले सकते हैं। पंचामृत से shivling का Abhishek Karen और अपनी इच्छा भोलेनाथ के सामने मन ही मन में व्यक्त करें। शिवरात्रि के दिन ही shivling के सामने बैठकर 21 या 11 या फिर आप 5 भी बेल पत्थर ले सकते हैं। आपको पता होगा कि बेल पत्थर तीन पत्तों का ही होता है, तो बेल पत्थर के सीधे वाले भाग पर चंदन से ओम नमः शिवाय लिखकर shivling पर अर्पित करते हुए शिव मंत्रों का जाप करें। मन में जो भी इच्छा होगी भोलेनाथ पूरी कर देंगे। अगर भाग्य साथ ना दे रहा हो और बनते बनते काम बिगड़ रहे हो तो कच्चा दूध गाय का लेकर उसमें केसर मिलाकर shivling पर अर्पित करें। ऐसा करने से किस्मत खुल जाएगी, भाग्य साथ देने लगेगा। केसर वाला दूध अर्पित करते समय भी ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करें। शिवरात्रि के दिन शिव की प्रिय वस्तुएं धतूरा, बेलपत्तर, पुष्प, भांग, जल, चंदन सभी वस्तुएं shivling पर चढ़ाएं। शिवरात्रि के दिन शिव मंदिर में या घर पर ही शिव स्तोत्र का पाठ करें। shiv bhagwan ko parsan karne के लिए शिवरात्रि के दिन shivling अभिषेक के बाद ओम नमः शिवाय का जाप 108 बार करें। इस दिन आप भोलेनाथ को प्रसन्न करने के लिए व्रत भी रख सकते हैं। व्रत फलाहार ही होना चाहिए। इस दिन शिव मंदिर में विशेष पूजा अर्चना की जाती है। वह शिव मंदिरों में भक्तों की भीड़ आने व रुकने का इंतजाम किया जाता है और भक्तों के भंडारों का भी विशेष प्रबंध किया जाता है। आप चाहें तो अपनी श्रद्धा अनुसार अपनी पूंजी का कुछ हिस्सा दान व इस शुभ कार्य में लगा सकते हैं। इससे आपके घर में धन की कमी नहीं होगी और ना ही व्यर्थ धन कहीं बर्बाद होगा। अगर घर में धन की कमी हो तो भोलेनाथ के मंदिर जाकर शिवलिंग पर गन्ने का रस चढ़ाना चाहिए। धन की कमी दूर होगी और अपार धन आने की मदद मिलेगी। शिवलिंग पर पूजा करते समय कुछ विशेष बातों का अवश्य ध्यान रखें। बेल पत्थर के तीनों पत्ते पूरे होने चाहिए, वह टूटे या फटे हुए ना हो। अक्षित यानी चावल सफ़ेद रंग के ही होने चाहिए, वह खंडित नहीं होने चाहिए। साबुत चावल के दाने ही शिवलिंग पर चढ़ाएं। जो भी फूल आप शिवलिंग पर चढ़ा रहे हैं वह ताजे व साबुत हों, मुरझाए पुष्प ना चढ़ाएं। शिवलिंग पर जल चढ़ाने के लिए तांबे के लोटे का इस्तेमाल ना करें।